राधे राधे मैं अपने यूटूब चैनल पर आपका स्वावत करते हूं आपके लिए मैं एक और डिजाइन लेके आई हूं जिसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं जैंड स्वेटर बेबी स्वेटर लेडिज कार्डिगन जैकेट स्कार्फ कैप में आप इसे ड तीन फंदे लिए हैं और दस नंबर की सलाय लिए है प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें यह पहला फंदा उल्टा बना लिया उसके बाद दो फंदे उल्टे पीछे दागा किया अब दो फंदों के बाद यह चार फंदे बनाने हैं एक फंद दोफंदों का एक कर देना है आगे दागा किया दो फंदे उल्टे ते फिल्टे फिर पीछे दागा किया अब फिर दो के चार फंदे बनाने है एक दो फिर वही से डाल दिया तीन और इनके बैक साइड से दो का एक चार फंदे हो गए ये अपनी तरफ दागा किया दो फंदे उल्टे पीछे दागा किया अब फिर दो के चार फंदे बनाने है एक, दो, तीन, चार अपनी तरफ दागा किया दो फंदे उल्टे ये दो फंदो के बाद डालना है एक फंद अबन गया दो, तीन, और ये बैक साइड से चार और ये लास्ट वड़ा फंद है पूल्टा बना लिया अब ये सेकेंड रू अला फंदा सी दाबना है फिर एक फंदा और सी दाबना है अपनी तरफ दागा किया और ये तीन फंदे बिना बनाए उतार दिये फिर दो फंदे सी दे और इन चार फंदों में से एक फंदा सी दाबनाना है कि अब कि अभस성els बनाएं अपनी तरफ दगा किया यह तीन फिंदे बिना बनाएं उतार दिए फिर 2 फिंदे सीदे अपनी तबागा किया एक फंदा और सीधा फिर अपनी तरफ दागा किया ये तीन फंदे बिना बनाय उतार दिये दो फंदे सीधे तीसरा ये बी फंदा सीधा बनाना है जो ये चार फंदे थे इन में से अपनी तरफ दागा किया तीन फंदे बिना बनाय उतार दिये अब तीन फंदे सीद्धे बना दिये अब ये डिजान की थर्ड रो एक फंदा उल्टा दो फंदे और उल्टे बना दिये पिछे दागा किया अब ये तीन फंदो के एक फंदा बना देना है बैक साइड से अपनी तरफ दागा किया ये फंदा उल्टा बना दिया दो फंदे और उल्टे पिछे दागा किया तीन का एक कर दिया अब तीन फंदे उल्टे पिछे दागा किया तीन का एक अपनी तरफ दागा कर लिया तीन फंदे उल्टे फिर पिछे दागा किया तीन का एक कर दिया अपनी तरफ दागा किया दो फंदे उल्टे अब ये 4th row, 4th row में सारे फंदे सीधे बना लें हैं उल्टी साइड से सीधे बनाएंगे तो ये सीधे साइड से उल्टे फंदे दिखेंगे ये 4th row है टोटल 8 rows का डिजाइन है ये अब ये फिफ्टरो एक फंदा उल्टा अब उसके बाद दो और दो च्यार फंदे उल्टे बनाने हैं अब पाँचवे फंदे पे ये दो फंदो के बाद यहां से फंद डालके और इसके चार फंदे बना देने एक दो तीन और ये बैक साइड से दो का एक कर दिया अपने तरफ दागा किया फिर दो फंदे उल्टे अब दो फंदो के बाद यहां से चार फंदे बनाने हैं एक ये एक और बड़ा दिया ये तीसरा और चोथा फंदा बैक साइड से दो का एक कर दिया अब दो फंदे उल्टे पिछे दागा किया और अब दो फंदो के बाद यहां से डालके एक दो तीन और ये बैक साइड से दो का एक कर दिया अपने तरफ दागा किया अब ये तीन और फंदे उल्टे बना देने हैं अब ये सिक्स्त्रो अब इसीधा फंदा बना लिया दो फंद और शिद बना लियें अब ये चार फंद वबाडा एक फंदा उल्टा सिधा बना लिना है बाक की ये तीन फंदे बिना बनाई उतार ने अपनी तरफ दागा करके पीछे दागा किया अब तीन फंदे सी दे एक, दो और ये तीसरे वाड़ा अपनी तरफ दागा किया तीन फंदे बिना बनाई उतार दिये फिर तीन फंदे सी दे फिर अपनी दागा किया, यह तीन फंदे बिना बनायो तार दिये अब यह सारे फंदे, बच्चेवे पांच फंदे उल्टे बना दिये अब यह सावंधरो, एक फंदा उल्टा, और यह चार फंदे और उल्टे बना लिये पीछे दागा किया ये तीन फंदों का एक फंदा बना देना है अपनी तरफ दागा किया तीन फंदे उल्टे पीछे दागा किया तीन फंदों का एक बना दिया अपनी तरफ दागा किया तीन फंदे उल्टे पिछे दागा किया तीन फंदों का एक फंदा अपने तरफ दागा किया अब तीन फंदे ये चार फंदे उल्टे बना दिए अब ये एट त्रो इसमें सारे फंदे सिद्धे बना देने हैं कि इस तरह से यह डिजाइन कंप्लीट कर लेना है यह इसकी बैक साइड है और यह इसकी फ्रंट साइड है मेरी वीडियो लास्ट तक देखने के लिए दन्यवाद रदे रदे क्रिम पर देखने कर दो देखने का लिए यह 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 नही है